नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए national scholarship portal का पेमेंट रिलेटेड एक नया वीडियो लेके आया हूँ। जय फ्रेंड्स, अगर आप लोग national scholarship portal में फ्रेश स्कॉलरशिप अप्लाई किए हैं और अगर आपको अभी तक पेमेंट नहीं मिला तो कब तक मिलेगा, आज की इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा। साथ ही साथ एक नया अपडेट है जो सभी स्टूडेंट को जानना बहुत ही ज़रूरी है, जो भी इस बार स्कॉलरशिप फ्रेश स्कॉलरशिप अप्लाई किए और अभी तक पेमेंट नहीं मिला। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। हमेशा की तरह अगर स्कॉलरशिप रिलेटेड नया नया अपडेट चाहिए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करके अपने फ्रेंड ग्रुप में शेयर जरूर कर दीजिएगा ताकि सभी को इस अपडेट के बारे में पता चले। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, nsp ओपन करना और यहाँ से लॉगिन करके अपना एप्लीकेशन को लॉगिन करना है। जैसे कि फ्रेश स्टूडेंट का है तो फ्रेश में लॉगिन करेंगे। बहुत सारे स्टूडेंट को पहले ही पेमेंट मिल गया और बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट है जिसको अभी तक पेमेंट नहीं मिला। तो जिन लोग को अभी तक पेमेंट नहीं मिला कब तक मिलेगा, चलिए मैं आप लोग को आगे बता रहा हूँ। तो देख सकते हैं एक स्टूडेंट का हम लॉगिन कर लिए, फ्रेश स्कॉलरशिप इस बार का अप्लाई किया, इसका एप्लीकेशन सेंड टू PFMS हो गया, फॉर पेमेंट हो गया। और यहाँ पर देख सकते हैं इंस्टीट्यूट कॉलेज येस है, डिस्ट्रिक्ट वेरीफाई येस है, आधार वेरीफाई येस है। और यहाँ पर बैंक अकाउंट वैलिडेशन, यहाँ पर ये वाला ऑप्शन हाइड हो गया तो फिर दोबारा यहाँ पर आ गया जो कि नो है। फिर एप्लीकेशन डुप्लीकेट फाउंड नो है और मेरिट लिस्ट येस है। और एक नया अपडेट है सेंड PFMS जो टोकन नंबर है स्टूडेंट को मिलना शुरू हो गया। जी यहाँ पर देख सकते हैं PFMS token number जो कि नहीं मिला था, कल से अपडेट हो रहा था। देख सकते हैं PFMS token number student को मिलना चालू हो गया। मतलब जितना भी स्टूडेंट को अभी तक पेमेंट नहीं मिला है उन लोग को पेमेंट प्रोसेसिंग का काम स्टार्ट हो गया। अभी बात करता हूँ कि कब तक आप लोग को पेमेंट मिलेगा। तो मंथ के लास्ट में आप लोग देखिएगा कि आप लोग का मंथ के लास्ट में application send to PFMS for payment जिसका हो गया और टोकन नंबर मिल गया तो मंथ के लास्ट में आप लोग स्टेटस चेक कीजिएगा। स्टेटस ट्रैक करने का, चेक करने का वेबसाइट में डिस्क्रिप्शन पर दे दिया हूँ, check NSP payment easy link, वहां से क्लिक कीजिएगा। अपना एप्लीकेशन नंबर या अकाउंट नंबर से चेक करने के लिए वहां पर लिंक दिया हुआ, वहां पर जैसे क्लिक करेंगे आप अपना एप्लीकेशन नंबर को डाल के PFMS के वेबसाइट में चेक कर सकते हैं कि आपका स्टेटस कहां पर है, under processing bank, under processing ministry जो भी है वो शो करेगा। तो आप लोग का जो भी पेमेंट का प्रोसेसिंग का काम स्टार्ट हो गया क्योंकि PFMS टोकन नंबर भी यहाँ पर मिल गया। और इस मंथ के लास्ट में और या फिर नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक में लगभग जितना भी स्टूडेंट को टोकन नंबर मिल गया, सेंड टू PFMS हो गया, सभी को पेमेंट मिल जाएगा। और जिसको भी district nodal officer, state nodal officer verify, वो लोग वेट करें जब तक कि आपका status application send to PFMS पर पेमेंट नहीं हो जाता। ठीक है, आप लोग का नेक्स्ट इस मंथ के लास्ट में मतलब सभी स्टूडेंट का जो भी जहां तक भी जो भी प्रोसेस हो वो प्रोसेसिंग का काम आगे स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा क्योंकि देख सकते हैं टोकन नंबर भी मिलना चालू हो गया। ठीक है, तो बस इस वीडियो में इतना ही इन्फॉर्मेशन। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, फ्रेंड ग्रुप में शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए नया नया अपडेट हमेशा पाने के लिए। और।